Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ andacurry. अंडा करी एक ऐसा रेसिपी है, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है या फिर कुछ अवेलेबल नहीं है घर में बनाने के लिए, तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत जल्दी और बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए आज का रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं सात उबले हुए अंडे, जिसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक। और इन सबको हम एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि masala हमारा अच्छे से अंडे के ऊपर कोट हो जाए। उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और इस पर डालेंगे कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। यहाँ पे मैंने सरसों तेल यूज़ किया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तेल को गर्म होने देंगे और यहाँ पे मैंने तेल को थोड़ा स्प्रेड कर दिया है ताकि अंडा हमारा कढ़ाई में चिपके नहीं। उसके बाद हम अंडा को इसमें डाल देंगे। सावधानी से डालिए ताकि हाथ जले नहीं, तेल गर्म है। और इसे मैंने एक बार मूव कर दिया है। अंडा को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, तो आपको बस एक मिनट के लिए अंडा को पलट के अच्छे से फ्राई कर लेना है। एक मिनट बाद हम अंडा को निकाल लेंगे एक बर्तन में। और इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे हम, एक चम्मच के आसपास। और उसके बाद मैंने डाला यहाँ पे एक चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची। और इन सबको हम थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला दो मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। और इसे हम चला लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। प्याज अच्छे से पक गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो यहाँ पे मैंने डाला है दो हरी मिर्च बारीक कटा हुआ, एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे मैं कूट के डाल रही हूँ, आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। और इसे हम फ्राई करेंगे एक मिनट के लिए ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। एक मिनट बाद हम यहाँ पे डालेंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, जिसको बारीक कट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे प्यूरी भी डाल सकते हैं। और इन सबको हम एक बार मिक्स कर लेंगे।
उसके बाद हम इसे ढक के पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ढक दिया, इसे हम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। टमाटर सॉफ्ट होने तक। गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम कर दिया है। दो तीन मिनट बाद टमाटर हमारा अच्छे से पक गया है, सॉफ्ट हो गया है। इसको मैं थोड़ा मैश कर देती हूँ ताकि ग्रेवी और थोड़ा अच्छा बने। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। मसाला में मैं यहाँ डाल रही हूँ एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे मैं कलर अच्छा आने के लिए डालती हूँ। और थोड़ा सा पानी डाल के हम इन सबको फ्राई करेंगे। मसाला को भी हमें अच्छे से पकाना है। और यहाँ पे नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और इन सबको एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम मसाला को ढक के दो से तीन मिनट तक पकने देंगे लो फ्लेम पे। दो से तीन मिनट बाद मैंने ढक्कन हटा के देखा, मसाला हमारा पक गया है। तेल ऊपर से छूटना स्टार्ट हो गया है, मतलब मसाला हमारा अच्छी तरीके से पक गया है। एक बार मैं इसे चला लेती हूँ। यहाँ पे मैं डाली हूँ कसूरी मेथी, जिसको मैंने हाथ से क्रश कर लिया है। थोड़ा सा मैंने जिंजर इस तरीके से कट करके रखा है, इसको जिंजर जूलियंस भी बोलते हैं। और यहाँ पे मैंने स्लिट किया हुआ हरी मिर्च डाला है दो, आप इसको स्किप कर सकते हैं अगर आपको spicy पसंद नहीं है तो। और इन सबको एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अंडा जो हमने फ्राई किया था। और इसे हम मसाले में एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि मसाला हमारा अच्छी तरीके से मिल जाए अंडा में। एक मिनट बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाला है, आपको जितना ग्रेवी चाहिए कम और ज़्यादा कर सकते हैं।
एक बार मैंने मिला लिया है इन सबको और उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे आधा चम्मच चम्मच गरम masala पाउडर और इसे हम मिक्स कर लेंगे एक बार। और उसके बाद हम इसे ढक के तीन से चार मिनट तक पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे। तीन से चार मिनट बाद हम ढक्कन हटा के देखेंगे। andacurry में अच्छा सा कलर आ गया है, ये बहुत सुनहरा कलर आ गया है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी बनता है, ये बहुत सिंपल भी है बनाना। इसके बाद हम डाल लेंगे इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता। और andacurry बन के हमारा रेडी है सर्व करने के लिए। तो इसको मैं पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दूँगी, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। तो पाँच मिनट बाद मैंने ढक के ऐसे ही छोड़ दिया था ठंडा होने के लिए। आप देख सकते हैं कलर कितना सुनहरा आया है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी बनता है। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.